आदित्यनाथ जी राजनाथ जी के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे, अमित शाह के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे। आजकल सुना है आपस में सबकी बड़ी तनी हुई है। और ऐसे ऐसे नारे झारखंड में दिए और ऐसे मंदबुद्धि तरीके से वो कैंपेन चलाया गया कि अपनी ही सरकार, अपनी ही केंद्र सरकार के विरोध में नारे दिए गए। झारखंड में जहां एक प्रयोगशाला बनाने की कोशिश आर एस एस और भारतीय जनता पार्टी ने आदिवासी इलाकों में की, हेमंता बिस्वा शर्मा उनके पोस्टर बॉय बने। पोस्टर बॉय ने वहां कोई कसर नहीं छोड़ी। वायनाड में हमारी बहुत जबरदस्त जीत लोकसभा इलेक्शन में श्रीमती प्रियंका गांधी वाड्रा की जबरदस्त जीत हुई। कर्नाटका बाई इलेक्शंस में तीन में से तीन CONGRESS के झोली में आए। वहीं मध्य प्रदेश में किसी को बीजेपी तोड़ के ले गई, हमारे यहां से बाई इलेक्शन होना पड़ा और बीजेपी उस सीट पर हार गई। हम वहां जीते, दो में से एक हमारे झोली में आई। ठीक वैसे ही पंजाब, राजस्थान, केरला में हम बाई इलेक्शंस में, अभी काउंटिंग कई जगह खत्म नहीं हुई है तो मैं आपको पूरे आंकड़े नहीं दे रहा, लेकिन इस तरह से हमारी झोली में एक सीट, कहीं दो सीट ऐसे आई। झारखंड में जहां एक प्रयोगशाला बनाने की कोशिश आर एस एस और भारतीय जनता पार्टी ने आदिवासी इलाकों में की, हेमंता बिस्वा शर्मा उनके पोस्टर बॉय बने। पोस्टर बॉय ने वहां कोई कसर नहीं छोड़ी। वहां एक ऐसी लैबोरेटरी बनाने की कोशिश की और उनको लगा कि वो सफल होंगे, जहां Yogi Adityanath ji poster boy number two बनकर आए और ऐसे ऐसे नारे झारखंड में दिए और ऐसे मंदबुद्धि तरीके से वो कैंपेन चलाया गया कि अपनी ही सरकार, अपनी ही केंद्र सरकार के विरोध में नारे दिए गए कि साहब घुसपैठिए घुस गए, दस साल से आप सरकार में हैं, झारखंड का तो किसी और देश से बॉर्डर भी नहीं है, लेकिन घुसपैठिए आ गए। तो क्या आदित्यनाथ जी राजनाथ जी के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे, अमित शाह के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे? आजकल सुना है आपस में सबकी बड़ी तनी हुई है।
कौन क्या कर रहा था नहीं मालूम, झारखंड के लोगों ने इस तरह की राजनीति को सिरे से ठुकराया और एक काम करने वाली सरकार को फिर से जिताया, अच्छे बहुमत से जिताया। आप में से कई साथी बड़े चिंतित थे, साहब CONGRESS तो सिंगल डिजिट में रहेगी, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, और चिंता आपकी मैं समझ सकता हूं। CONGRESS ने अपनी परफॉर्मेंस वहां बहुत अच्छी तरह से आपके सामने रखी, आपको दिखी।